During the process of hydration of cement due to increase in dicalcium silicate C2S content in cement clinker the heat of hydration. C2S के कारण हीट ऑफ हाइड्रेशन पे क्या इफेक्ट पड़ता है during the hydration of cement. जब Cement में हम वाटर मिलाते हैं उस टाइम पे हीट ऑफ हाइड्रेशन में क्या इफेक्ट पड़ता है डाइकैल्शियम सिलिकेट से। तो अगर हम इंक्रीज करते हैं वैल्यू सी टू एस की तो उसमें क्या होता है, decrease in heat of hydration, heat of hydration का डिक्रीज होगा। और इसमें कुछ और पॉइंट्स देख लीजिए, रिड्यूसेज अर्ली स्ट्रेंथ, क्योंकि सी टू एस जो है वो लॉन्ग टाइम के बाद स्ट्रेंथ देता है। अगर आप उसकी क्वांटिटी बढ़ा दीजिएगा Cement में तो उसकी जो अर्ली स्ट्रेंथ है वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, क्योंकि सी टू एस आपको लॉन्ग टर्म में जो स्ट्रेंथ देता है उसके लिए यूज होता है, और इसकी हीट ऑफ हाइड्रेशन डिक्रीज हो जाएगी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक और मैचिंग क्वेश्चन आ गया। यहाँ पर भी देखिए आपको टेस्ट दिया हुआ है और इसके किस लिए यूज करते हैं, वो क्या कैलकुलेट करता है, वो ऑप्शन दिया हुआ है। तो साउंडनेस टेस्ट ऑलरेडी आप जानते हो किसके लिए यूज करते हैं, Cement में लाइम क्या प्रेजेंट है, लाइम क्या उसके कारण उसमें एक्सपांसन क्या हो रहा है। तो जनरली हम इसको हम बोल सकते हैं कि रेजिस्टेंस टू वेदरिंग के लिए हम इसको कैलकुलेट करते हैं साउंडनेस टेस्ट से। Next is crushing test. Crushing test से हम लोग स्ट्रेंथ कैलकुलेट करते हैं, Concrete का स्ट्रेंथ अगर निकालना है तो हम लोग क्रशिंग टेस्ट से करते हैं। लॉस एंजल्स एब्रेशन टेस्ट से ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं कि हार्डनेस ऑफ एग्रीगेट कैलकुलेट करते हैं, हार्डनेस ऑफ एग्रीगेट कैलकुलेट करते हैं। और स्ट्रिपिंग वैल्यू टेस्ट से हम एडहेशन, एडहेशन को कैलकुलेट करते हैं। हम्म। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो आप देख लीजिए, उसका करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा। It is soundness test to resistance to weathering, crushing test to strength of the concrete, Los Angeles abrasion test to hardness and stripping value test to adhesion. तो option C is the correct.